इस साल का मानसून सीजन किसानों के लिए हर साल की तुलना में बेहतर खरीफ का मौसम लेकर आया है, लेकिन समय पर बुआई होने के बावजूद भी सोयाबीन की फसल में गिरावट आई है। फसल की बुआई बढ़ने के बावजूद किसान कर्ज में डूब गया है। प्राकृतिक आपदा से किसानों की उम्मीदें फिर धराशायी हुई। सोयाबीन की फसल तो अच्छी हुई, लेकिन इस पर एलोमैजिक बीमारी की वजह से पूरी फसल खराब हो गई है।
किसानों के सोयाबीन के भूखंडों को देखकर किसान उम्मीद कर रहा था कि इस साल उसे पिछले साल की तुलना में अधिक सोयाबीन की फसल मिलेगी। अच्छी फसल की उम्मीद में बैठे किसानों को इस फसल पर फैली बीमारी ने परेशान कर दिया है, जिस वजह से इस फसल में गिरावट आई है। इस बीमारी की वजह से खेती में लगा हुआ पैसा भी किसान नहीं निकाल पाया। नान, बेसुर, पंजरेपार, सायगांव, भगवानपुर, कोसोदा, आलेसूर, लोनारा, पिरवा, महलगांव, सरसी, सलेभट्टी, चिखलपार और ज़्यादातर गांव के किसानों ने तहसील में बड़ी मात्रा में सोयाबीन की नगद फसलें बोई जाती है। इस साल सोयाबीन को भरपूर पानी और सही वातावरण मिला, जिस वजह से फसल सुंदर अच्छी लहलहा रही थी। किसान प्रति एकड़ कम से कम 10 क्विंटल प्राप्त करने की उम्मीद कर रहे थे, लेकिन आखिरी समय पर एलोमेजिक बीमारी और फसलों पर लगे कीड़ों ने किसानों की उम्मीद पर पानी फेर दिया। इस दौरान किसानों ने कृषि अधिकारी से मदद भी मांगी, लेकिन उन्हें किसी भी प्रकार की कोई मदद नहीं मिली। इसके अलावा फसल काटने के दौरान आए बिन मौसम बरसात ने भी फसल को पूरी तरह नष्ट कर दिया, जिस वजह से आप कोई भी बाजार में इसका क्या दाम मिलेगा, यह चिंता किसान को सता रही है। पिछले साल सोयाबीन की फसल अच्छी तरह से नहीं हुई। कैसे भी बैंक का कर्ज चुकाकर फिर से फसल कर्ज लेकर सोयाबीन की फसल बोई गई। महाराष्ट्र सरकार की ओर से किसानों के बकाये को लिखने और उन्हें कर्ज के जाल से बाहर निकालने का फैसला किया गया है और अब जब तक कोई भी नेता इस बात के लिए तैयार नहीं है कि किसानों की कर्ज माफी का क्या हुआ, इस बात का डर है कि किसानों जो अब थका चुका और नियमित रूप से कर्ज चुकाता था, वह फिर से कर्ज में डूब जाएगा और आत्महत्या कर लेगा। INBCN News के लिए भिवापुर से राम वाघमारे की रिपोर्ट।